हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रही है वो आ रही है Central silk board की तरफ से, जो कि आता है ministry of textile government of India के अंडर। यहाँ पे जो वैकेंसी निकल रखा है मेरे भाई, यहाँ पे कौन कौन अप्लाई कर सकता है। अगर आपने टेंथ किया है, ट्वेल्थ किया है, आईटीआई किया है, या फिर डिप्लोमा किया है, या फिर डिग्री किया है, तो मेरे भाई सारे लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है मेरे भाई, वीडियो को पूरा देखना। तो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दे, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी अपॉर्चुनिटी लाता रहता हूँ। तो मेरे भाई शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे engineering जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं मेरे भाई, यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है मेरे भाई, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं Central silk board की तरफ से यहाँ पे वैकेंसी आ रहा है, ministry of textile government of India के अंदर ये आता है। ठीक है मेरे भाई, यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू रखा गया है मेरे भाई, ट्रेनर के लिए और ट्रेनिंग असिस्टेंट के लिए यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू रखा गया है। कौन कौन एलिजिबल है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, उसका पूरा प्रोसेस हम इसी वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखना, स्किप मत करना मेरे भाई। अगर आप स्किप कर दोगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि कैसे अप्लाई करना है। फिर आप कमेंट में बोलोगे सर आपने ये नहीं बताया, सर आपने वो नहीं बताया। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखिए, वन बाय वन हम सारी चीज़ का डिस्कस यहाँ पे करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो वैकेंसी निकला है, ट्रेनर का पोस्ट निकला है, नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे थर्टी है। ऐसी अपॉर्चुनिटी मेरे भाई बहुत कम आती है। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपका वैकेंसी रहने वाला है। ठीक है, एनएसक्यूएफ लेवल फर्स्ट और टू का यहाँ पे रहने वाला है। अगर आपने टेंथ पास किया और अगर आपको आठ साल का एक्सपीरियंस है मेरे भाई तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ट्वेल्थ पास किया और सेवन ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने आईटीआई किया है और पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं ट्रेनर की पोस्ट के लिए। ठीक है मेरे भाई, अगर आपने डिप्लोमा इन engineering किया है और ग्रेजुएशन के अंदर साइंस के अंदर किया, बीएससी किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। थ्री साल का एक्सपीरियंस आपको होना जरूरी है। यहाँ पे देखिए, अगर आपने बी B.tech किया और अगर आपको बस एक साल का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कितना बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, ओनली वन ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है। ठीक है, एनएसक्यूएफ लेवल थ्री और फोर कोर्स का यहाँ पे दे रखा है। अगर आपने आईटीआई किया और दस साल का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने डिप्लोमा engineering में किया है और अगर आपने बीएससी किया है, पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं लेवल थ्री और फोर कोर्स के लिए। अगर आपने ग्रेजुएशन engineering में किया है और दो साल का आपको एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं लेवल थ्री और फोर कोर्स के लिए। ठीक है, यहाँ पे ट्रेनिंग असिस्टेंट का पोस्ट निकल रखा है, थर्टी यहाँ पे पोस्ट है असिस्टेंट के लिए। अगर आपने टेंथ की और पाँच साल का एक्सपीरियंस है अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेल्थ किया तीन साल का एक्सपीरियंस है अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने आईटीआई किया है और ओनली वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो मेरे भाई आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है मेरे भाई। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि अप्लाई कैसे करना है, उसका भी बात यहाँ पे करने वाले हैं।
तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पे नेम ऑफ पोस्ट का, कितनी पोस्ट रहने वाली उस सबका यहाँ पे बात कर देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं name of course, course code दे रखा है, कोर्स कैटेगरी दे रखा है, एनएसक्यूएफ लेवल दे रखा है, कौन सा लेवल 2, लेवल 3, लेवल 4 जो भी रहेगा। ड्यूरेशन आपकी दे रखी है, यहाँ पे कितने घंटे का आपका ट्रेनिंग रहने वाला है, आपको कितने घंटे ट्रेनिंग देना है उसका यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। पर बैच कितना आपको पैसा मिलेगा उसके यहाँ पे दे रखा है, ठीक है मेरे भाई। ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जॉब रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हैंडलूम वेवर का यहाँ पे वैकेंसी निकल रखा है, ठीक है। यहाँ पे कोर्स 1 कैटेगरी रहने वाला है, एनएसक्यूएफ लेवल 2 रहने वाला है, 300 घंटे का बैच आपका चलने वाला है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आपको सत्ताईस हज़ार रुपये ट्रेनर को मिलेंगे और ट्रेनिंग असिस्टेंट को यहाँ पे पंद्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये यहाँ पे मिलने वाले हैं। जैकार्ड हैंडलूम वेवर का आप यहाँ पे देख सकते हैं वैकेंसी निकल रखा है, आपको यहाँ पे 300 घंटे का आपको यहाँ पे ड्यूरेशन रहने वाला है कोर्स का, सत्ताईस हज़ार रुपये आपको मिलेंगे उस पूरे कोर्स के, ठीक है, ट्रेनर को मिलेंगे। और ट्रेनिंग असिस्टेंट को यहाँ पे पंद्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये मिलने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैड ऑपरेटर का भी निकल रखा है, ठीक है, 300 घंटे का कोर्स रहने वाला है, सत्ताईस हज़ार ट्रेनर को मिलेंगे और ट्रेनिंग असिस्टेंट को यहाँ पे पंद्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये यहाँ पे मिलने वाला है। ऑटोमेटिक शटल लूम ऑपरेटर के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकल रखा है, 208 घंटे के यहाँ पे कोर्स चलने वाला है, अठारह हज़ार रुपये ट्रेनर को मिलेंगे और दस हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ पे ट्रेनिंग असिस्टेंट को यहाँ पे मिलने वाला है। उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं। एज लिमिट की बात कर लेते हैं, यहाँ पे एज लिमिट यहाँ पे 35 ईयर यहाँ पे दिया गया है, रिलैक्सेशन 5 ईयर का दिया गया है, एस सी एस टी वालों को यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया गया है, ठीक है मेरे भाई। यहाँ पे अप्लाई करना है वो पूरा मैं आपको बता देता हूँ। अब बात आती है कि अप्लाई कैसे करना है। यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख पाएंगे मेरे भाई, यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे दिया गया है, इसको आपको क्या करना है, पूरा फिल करना है। मैं आपको बता देता हूँ आप कौन सी पोजीशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उसको यहाँ पे आपको लिख देना है। आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, मेल है फीमेल है वो सिलेक्ट करना है, आधार नंबर, ठीक है, मैरिटल स्टेटस, शादी हो रखी है नहीं हो रखी है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, नेशनलिटी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है, कौन सी कैटेगरी है, जनरल एज ओबीसी एससी एसटी डब्ल्यू जो भी है आप यहाँ पे सिलेक्ट कर ले, फिजिकली हैंडीकैप्ड है सिलेक्ट कर ले, नहीं है तो नो सिलेक्ट कर ले, एड्रेस यहाँ पे आपको लिख देना है, ठीक है मेरे भाई। यहाँ पे आप देख सकते हैं contact number, email address, academic record के अंदर आपको यहाँ पे टेंथ ट्वेल्थ डिप्लोमा या आपने जो भी किया उसको यहाँ पे लिख देना है, ठीक है, कहाँ से किया है वो यहाँ पे आपको लिख देना है, ठीक है। डिक्लेरेशन के लिए यहाँ पे आपको डेट प्लेस लिख देना है, सिग्नेचर आपको यहाँ पे कर देना है। फिर आपको क्या करना है मैं आपको पूरा बता देता हूँ। यहाँ पे ऊपर आपको अपना पासपोर्ट साइज फोटो लगा देनी है। इसको यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के बाद उसको यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मेरे भाई, यहाँ पे कोई फीस नहीं रखी गई। आपको इस मेल आईडी पे, इस मेल आईडी पे दो मेल आईडी दे रखी है, इस मेल आईडी पे आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है, मेल कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आप बोलोगे कि ये पीडीएफ कैसे करें, यहाँ पे इसको पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करें, मैं आपको सिंपल तरीका बताता हूँ। आपको कुछ नहीं करना, इसको यहाँ पे जो ये फॉर्म दे रखा है इसका आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर ले इस पेज को, और नीचे वाले का जो पेज है इस पेज को, एक एक पेज को आपको क्या करना है, निकलवा लेना है, ठीक है। आपको इसको प्रिंट आउट निकलवा लेना है, जैसा प्रिंट आउट निकलवाते हैं वैसे निकाल लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे फिल कर देना सारी डिटेल, आपको फोटो चिपका देनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, मैं आपको बता देता हूँ, उसको यहाँ पे फोटो क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, फोटो इसका क्लिक करना है। जैसा फोटो क्लिक करेंगे उसको यहाँ पे पीडीएफ में कन्वर्ट कर लेना है। पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करेंगे, यहाँ पे ऐप गूगल प्ले स्टोर में जाना है, वहाँ पे आपको एक क्या कहते हैं उसको, इमेज टू आपको पीडीएफ में एक ऐप मिलेगा, इमेज टू पीडीएफ करके ऐप मिलेगा, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। उसमें यहाँ पे फोटो डाल के इसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर ले। पीडीएफ में कन्वर्ट करने के बाद ऊपर मेल आईडी दे रखी है मेरे भाई, इस मेल आईडी पे आप दोनों मेल आईडी पे आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है, तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। बढ़िया अपॉर्चुनिटी है मेरे भाई, यहाँ पे बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। ट्रेनर का और ट्रेनिंग असिस्टेंट का यहाँ पे वैकेंसी निकल रखा है, तो यहाँ पे टेंथ से लेके बी बी टेक तक यहाँ पे वैकेंसी है मेरे भाई। अच्छा अपॉर्चुनिटी अप्लाई कर दीजिए। एक साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे बी बी टेक वालों को और आई टी आई वालों को मांगा गया है, तो अप्लाई कर दीजिए। तो मैं ऐसी अपॉर्चुनिटी आपके लिए लाता रहता हूँ, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे मेरे भाई। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट करके जरूर बताएं आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि वो जॉब आपके लिए हम ला सके। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, डायरेक्टली वहां पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।